Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So ये एक स्पेशल क्लास है और यहाँ पर हम डिस्कस करना चाह रहे हैं केवल इस क्वेश्चन को, एक्सरसाइज 5.4 क्वेश्चन नंबर 17 पेज 179, और ये आपकी महाराष्ट्र बोर्ड की टेक्स्ट बुक है। ओके, तो ये टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन है एक, इसको हमने छोड़ा था उस समय क्योंकि थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा था। क्वेश्चन आज हम कर रहे हैं इत्मीनान से। क्वेश्चन है, prove that two vectors whose direction cosines are given by relation A L plus B M plus C N equal to zero and F M N plus G N L plus H L M equal to zero are perpendicular, और परपेंडिकुलर के लिए कंडीशन ये दी गई है। चलिए, तो इंडिपेंडेंटली इस क्वेश्चन को हम करने की कोशिश करते हैं, बनाते हैं आपके सामने। ठीक है, ये मैं इस क्वेश्चन को यहाँ पर ले आया हूँ। देखिए क्या कह रहा है। तो सबसे पहले हमारे पास गिवन क्या है भाई साहब इस क्वेश्चन में, तो जो सबसे पहले हमारे पास जो गिवन डेटा है उनको हम लिख लेते हैं। गिवन डेटा के फॉर्म में हमारे पास यहाँ पे दो रिलेशन दिए गए हैं और ये कहा जा रहा है ये रिलेशन जो है डायरेक्शन कोसाइंस इनसे दी जा रही हैं। हाँ, डायरेक्शन कोसाइंस बैठी हुई हैं L M N. Okay, so we have given equations, given equations are, क्या क्या इक्वेशन है मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। पहला इक्वेशन है मेरे पास A L plus B M plus C N equal to zero, first equation दे दीजिए इसको। और दूसरा इक्वेशन है F M N plus G N L plus H L M equal to zero, equation number two. देखिए जनरली क्वेश्चन में हमारी कोशिश ये रहती है कि हम इससे एल, हम इससे डायरेक्शन रेशियोज निकाल लें ज़्यादातर क्वेश्चंस में। एक्चुअली क्यों रहती है कोशिश ज़्यादातर क्वेश्चन में? क्योंकि डायरेक्शन रेशियोज का फंडा ये होता है कि एल के नीचे A equal to M upon B equal to N upon C, ये डायरेक्शन रेशियो और डायरेक्शन कोसाइंस के बीच में ये रिलेशन होता है। मतलब जो एल के अपॉन में आता है वो ए होता है, एम के अपॉन में जो आता है वो बी होता है, और एन के अपॉन में क्या आता है, सी होता है। मतलब दोनों एक दूसरे के प्रोपोर्शनल होते हैं, ठीक है ना। तो आप ए बी सी <clears throat> यहाँ पे निकाल लेते हैं first direction ratios A one B one C one, ऐसे ही second direction ratio A two B two C two आपके निकल जाते हैं। और अगर दोनों लाइन परपेंडिकुलर होंगी तो क्या हो जाएगा, A one up A two plus B one B two plus C one C two equal to क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। बट यहाँ पर ऐसी चीज़ नहीं है, यहाँ पर आपसे ये पूछा जा रहा है, देखिए ये कुछ अलग है।
ये कुछ अलग है। ओके, आपको इस तरीके से पूछा जा रहा है। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए अब अप्रोच तो वही है, हम सबसे पहले क्या करते हैं, एक सिंपल सा क्वेश्चन उठाते हैं और उससे हम कोई वैल्यू निकाल लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर हमारे पास by equation one, by first हम वैल्यू निकालते हैं। तो हमारे पास फर्स्ट क्या है, A L plus B M plus C N equal to zero, ये एक फर्स्ट इक्वेशन है। यहाँ से चलो हम एन की वैल्यू निकालते हैं अभी, C N equal to negative of A L और प्लस बी एम, बोलिए हो जाएगा। और यहाँ से एन की वैल्यू है तो बेटा इसके अपॉन में आ जाएगी negative of A L plus B N whole divided by बेटा कितना हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो ये एन की वैल्यू आ गई, ठीक है ना। फिर क्या करते हैं हम एन की वैल्यू को उठा करके जिस इक्वेशन से निकाले हो उसे दूसरे में पुट कर देते हैं, ठीक है ना, यही हर बार करना होता है। तो एन की वैल्यू आ गई है, इसका इक्वेशन नंबर आप थ्री ले लीजिए और आप इसको put value of N in second, okay, put in put N in second equation. तो सेकेंड इक्वेशन आपके पास क्या है, सब्सटीट्यूट कर दीजिए। तो सेकेंड इक्वेशन आपके पास ये है F M N plus G N L, okay, second equation में लिखता हूँ F M N plus G N L plus H L M equal to zero. Okay, F G H यहाँ पे कांस्टेंट है, उनसे डरना नहीं है आपको। तो यहाँ पे F M N plus G N L plus H L M equal to zero हो गया है। हमें किसकी वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है, एन की। तो थोड़ी सी अपने आप को रिलैक्स देने के लिए हम एन कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ पे क्या बचेगा बेटा, F M plus G L, और यहाँ पे आ गया है हमारे पास N plus H L M equal to zero. अब यहाँ पे बेटा एन की वैल्यू मैं डाल रहा हूँ, तो क्या आएगा बेटा, F M plus G L, और एन की वैल्यू बेटा मैं प्लेस कर देता हूँ। यहाँ पे एल की, एन की वैल्यू आई है निगेटिव, तो माइनस साइन बाहर कर दो और बाकी की चीज़ें अंदर कर दो, A L plus B N whole divided by C, clear, और प्लस कितना हो जाएगा, H L M equal to zero. चलिए अब क्या करते हैं, हम इसका एल सी एम ले लेते हैं। तो ये पूरा तो हमारे पास मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो माइनस साइन को बाहर खड़ा करिए, एफ एम को इसके साथ मल्टीप्लाई करिए, आराम आराम से लिखते जाइए। देखिए एफ एम फर्स्ट मल्टीप्लाई होगा ए एल के साथ, तो क्या आएगा, ए आएगा, ए के बाद क्या आएगा, एम आएगा, के एल एल, एल आएगा, फिर एम आएगा, फिर एफ आएगा, मतलब इतना बड़ा सा term A L M F. फिर बी एन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, बी आएगा, फिर एफ आएगा, फिर एम आएगा, फिर एन आएगा, है ना। ऑर्डर में लिखेंगे तो दिक्कत नहीं होगी, यस बस ऐसा है, लिखने को कैसे भी लिख सकते हो। प्लस जी, तो यहाँ पे जी के साथ मल्टीप्लाई किया तो ए, फिर जी आएगा, फिर एल का स्क्वायर आएगा, ए जी एल का स्क्वायर, एंड लास्ट है बी आ जाएगा, फिर जी आ जाएगा, फिर एल आएगा, फिर एन आएगा। ओके, अब ये देखिए पूरे का एलसीएम इसका जो यदि मैं सी निकाल देता हूँ तो बेटा यहाँ पे आ जाएगा सी एच एल एम, है ना, इक्वल टू ज़ीरो, बिल्कुल सही, इक्वल टू ज़ीरो। सी का मल्टीप्लाई हो जाएगा ज़ीरो के साथ, तो सी का यदि हम मल्टीप्लाई करते हैं ज़ीरो के साथ में, हम्म सी का यदि हम मल्टीप्लाई करते हैं, ऊपर कोई माइनस तो नहीं है ना? नहीं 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 नहीं, कोई माइनस नहीं है। तो यदि सी का मैं मल्टीप्लाई कर दूं जीरो के साथ में तो ये मेरे पास आ जाएगा minus A L M F minus B F M N minus A G L square. यहाँ पे पहले ए आएगा, ए जी एल स्क्वायर और minus B G L N N plus C H L M equal to कितना हो गया बेटा? जीरो हो गया। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास में ये ज़ीरो हो जाता है। ठीक है, अब देखिए हमको इसको एक विशेष तरीके से हमको इसको लिखना है, वो हम लिखेंगे। एक बार देख लें कहीं हमने मिस्टेक तो नहीं करी है। एक बार हम चेक करना चाहते हैं यहाँ पे negative of A L plus B M, बिल्कुल सही, whole divided by C B M A L plus, देखिए यहाँ पे हमसे गलती हो ही गई, ये एन की वैल्यू में बी एम था, यहाँ पे क्या है बेटा? बी एम है। तो यदि ये हमने कर दिया तो बहुत बड़ी गलती हो गई। यहाँ पे बी एम आएगा और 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 तो ए एल, हाँ ये ठीक है। फिर जहाँ जहाँ एन है वहाँ वहाँ एम करना पड़ेगा। चलिए, तो ये हो जाएगा हमारे पास B F M square, okay. और यहाँ पे क्या हो जाएगा? L M, okay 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 okay, अब तो ठीक हो गया है। तो बी एफ एम स्क्वायर होना था यहाँ पे, बी एफ एम स्क्वायर कहाँ पे? यहाँ हो जाएगा। So this is equals to B F M square, ठीक है ना। और बी जी एल एन नहीं है, बी जी एल एम है, ये है। चलिए अब देखिए मैं इसको एक अरेंज करता हूँ एक तरीके से। मैं सबसे पहले माइनस साइन का पूरे में मल्टीप्लाई कर देता हूँ, क्योंकि माइनस ज़्यादा दिख रहे हैं तो माइनस साइन को हटाने के लिए माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो ये हो जाएगा A L M F, A L M F और plus B F M square, बिल्कुल सही, plus A G L square, ये भी ठीक है, A G L square plus B G L M और माइनस का C H L M, C H L M equal to zero. अब इस इक्वेशन की हालत देख करके मैं इसको अरेंज करता हूँ एक स्पेशल तरीके से, आप देखिए इस चीज़ को, और यहाँ पे आप इम्प्लाइज लगाते जाइए। इम्प्लाइज इसलिए क्योंकि एक इक्वल लगा हुआ है, जहाँ पे इक्वल लगा होता है वहाँ पे आपको इम्प्लाइज लगाना पड़ता है, ओके, ठीक है जी। So this implies that, this implies that, this implies that, ये सिलसिला तो चलता रहेगा। चलिए आगे करते हैं। अब हम इसको मैं लिखता हूँ आपके पास में ए जी एल स्क्वायर, बहुत बढ़िया, प्लस अगर मैं एल एम कॉमन ले लूँगा तो एल एम देखिए मेरे पास यहाँ पे भी बैठा है, यहाँ पे भी बैठा है, यहाँ पे भी बैठा है, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, मेरे पास एल एम यदि कॉमन आएगा तो पहला टर्म मुझे छोड़ेगा ए एफ, दूसरा टर्म क्या छोड़ेगा मुझे? प्लस का बी जी और तीसरा टर्म छोड़ेगा मेरे पास माइनस का सी एच। ओके, क्लियर है,
हाँ।
है ना? और यहाँ पे एल एम बाहर आ गया, एन बाहर क्या बचेगा बेटा? B F M square equals to zero.
Zero.
ये मेरे पास एक नई इक्वेशन बन चुकी है, इसे मैं इक्वेशन नंबर फोर दे दूंगा क्योंकि वन टू थ्री तो आप देखते हुए आ गए हैं, ये थ्री थी, ये फोर दे देंगे। अब देखिए अब यहाँ से क्वेश्चन फंसना शुरू हुआ। अब क्या करेंगे आप यहाँ से? <clears throat> अब यहाँ पे देखिए ये चीज़ जीरो आ रही है, समझिएगा
हाँ।
ये चीज़ आपके पास में ज़ीरो है। ओके, ये चीज़ आपके पास में ज़ीरो है। अब इन केस आप ये समझिए कि अगर आप एल को और एम को ज़ीरो ले लेंगे, अगर अभी हम ये सोच रहे हैं कि ये ज़ीरो कब आएगा, ज़ीरो कब आने के लिए क्या चांसेस है बेटा ज़ीरो आने के लिए? तो ज़ीरो आने के लिए चांसेस है क्योंकि ये स्क्वायर है, तो स्क्वायर ज़ीरो कब बनेगा? जब खुद में ज़ीरो हो।
हाँ।
तो एक केस ये बन सकता है L equal to zero and M equal to zero. यदि मैं एल इक्वल टू ज़ीरो और एम इक्वल टू ज़ीरो लेकर के देखता हूँ तो एक्चुअली ये भी ज़ीरो हो जाएगा, ये भी ज़ीरो हो जाएगा और एल इंटू एम ये भी ज़ीरो हो जाएगा, तो पूरा का पूरा ज़ीरो हो रहा है। तो क्या कोई सीन बन सकता है? तो L equal to zero M equal to zero लेने पर मेरे पास इफ मैंने लिखा अगर हमने L equal to zero M equal to zero लिया, देन बाई इक्वेशन थर्ड बेटा एन की वैल्यू कितनी आएगी? एन की वैल्यू भाई साहब देखिए कितनी आ रही है, A L plus B M upon C. तो जब एल जीरो पुट करोगे, एम जीरो पुट करोगे तो ये भी जीरो हो जाएगा, मतलब एन भी जीरो हो जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है, that which is not possible, which is not possible, कभी नहीं हो सकता ये।
हाँ। Not
क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि भाई साहब L square plus M square plus N square equal to one भी तो होती है प्रॉपर्टी, किसी भी लाइन के लिए, वेक्टर के लिए L square M square N square one होता है, तो भाई साहब ये जीरो नहीं हो सकता है। ओके, मतलब आप यहाँ पे आप जो है यहाँ पे आप एम को ज़ीरो नहीं ले सकते हो, आप एल को ज़ीरो नहीं ले सकते हो, मतलब आपके पास L equal to zero and M equal to zero आप नहीं ले सकते हो। क्लियर?
clear.
हम्म। तीनों को आप ज़ीरो नहीं ले सकते हो, तीनों एट ए टाइम ज़ीरो कभी भी नहीं हो सकते हैं। फिर क्या करेंगे? चलिए, मतलब ये लॉजिक क्लियर हो चुका है कि अब हमारे पास एल ज़ीरो नहीं होगा, एम ज़ीरो नहीं होगा, एन ज़ीरो नहीं होंगे साथ ही साथ में।
हाँ।
अच्छा, एक चीज़ हमारे हाथ में आ जाती है यहाँ पे, अगर कोई चीज़ नॉन जीरो है, जैसे आपके पास में कोई इक्वेशन लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर और आप इसमें यदि ए का डिवाइड कर रहे हो तो याद रखना कि डिवीज़न की चीज़ हमेशा क्या होनी चाहिए, नॉट इक्वल टू ज़ीरो। ये रूल होता है डिवीज़न का कि आप नॉन जीरो क्वांटिटी से डिवाइड करेंगे। तो सबसे पहले मैं लेकर के लेता हूँ, let us take case number first बनाऊंगा, Case first, let us consider या let us take कि m is not equal to zero. हमने किसको ज़ीरो नहीं लिया? M को। हमने m को ज़ीरो नहीं लिया और ये हमारे पास जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है फोर, इसको सॉल्व करने के लिए मैं m का पूरे में डिवाइड कर देता हूँ, m square का। किसमें डिवाइड कर देता हूँ? M square का। So dividing four by, dividing equation number four by m square. अब बेटा जैसे ही आप इसमें एम स्क्वायर से डिवाइड करोगे, एक आपके पास बहुत ही अच्छी इक्वेशन बनने वाली है, वो मैं लिख रहा हूँ, देखिए A G L square upon M square. पहले ए जी है बेटा और बन जाएगा बेटा L square upon M square, divide कर दिया आपने, प्लस आपके पास बड़ा सा टर्म था, क्या था बेटा? A F plus B G और माइनस का सी एच, ठीक है ना। इंटू क्या था बेटा आपके पास में? एल एम था, और आप डिवाइड किससे कर रहे हो? एम स्क्वायर से। ये देख लीजिए आपने डिवाइड कर दिया एल एम। फिर बी एफ एम स्क्वायर है, so B F M square whole divided by M square equal to zero चल रहा है। एम स्क्वायर से एम स्क्वायर क्या हो गया बेटा? कैंसिल हो गया। क्या आप इसे A G divided by, sorry multiply L by M का होल स्क्वायर लिख सकते हो? बिल्कुल लिख सकते हो। एक एम से एक एम कैंसिल, तो plus A F plus B G minus C H into L by M लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हैं, plus B F equal to zero plus B into F equal to कितना? ज़ीरो। देखिए आपके पास में एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन चुका है। अगर आप इसको जेड ले लोगे तो आपको ये कैसा दिखाई देगा? ये बन जाएगा जेड स्क्वायर बन जाएगा, और ये कोफिशिएंट रहेगा जेड स्क्वायर प्लस ये एक बड़ा सा कोफिशिएंट रहेगा इंटू जेड और प्लस कितना, एक कांस्टेंट अपने पास में है, तो something C equal to zero. तो ये किसकी स्ट्रक्चर बन रही है बेटा? क्वाड्रेटिक की। किसकी स्ट्रक्चर बन रही है?
क्वाड्रेटिक।
क्वाड्रेटिक की। तो ये मतलब मेरे समझाने का मतलब है कि ये आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन है किस वेरिएबल में? एल बाई एम में, एल बाई एम में। तो ये तो ये चीज़ आपको ध्यान नहीं देनी, बस समझने के लिए थी, इसको मैं मिटा भी सकता हूँ यहाँ पे। ओके, खैर लिखे रहने दो। तो आ, आप लिखोगे this is a quadratic equation है ना, इसे आप नंबर फाइव ले लें, तो लिखेंगे इंप्लाइज that, लिखेंगे equation five is a quadratic equation in variable L by M. बोलो बेटा, एल बाई एम वेरिएबल में क्या है ये बेटा? क्वाड्रेटिक इक्वेशन है कि नहीं है? अब एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के दो रूट निकलेंगे बेटा, है ना। तो इसके किसके, which which can have, which have या that have two roots, जिसके पास the equation have how many roots बेटा?
Two roots
टू रूट्स। अब आप क्वाड्रेटिक में रूट्स मानते थे अल्फा और बीटा, वो एक्स की वैल्यू होती थी। से मान लिया यहाँ पे दो रूट्स निकलेंगे, किसके? एल अपॉन एन के। तो पहला रूट है L one upon M one and L two upon M two.
M two
हमने दो रूट्स मान लिए, मान लिए। अब आप जानते हैं sum of the roots equal to होता है minus b upon a and product of the root equal to c upon a, alpha plus beta alpha into beta. Yes, तो अब हम देखते हैं यहाँ पे, so product of roots, product of roots क्या निकलेगा? प्रोडक्ट ऑफ रूट्स देखिए L one upon M one into L two upon M two, clear?
हाँ
L one L two upon M one M two equal to क्या होता है बेटा?
M
सी अपॉन ए। तो यहाँ पे सी की वैल्यू क्या है बेटा? बी इंटू एफ है, और ए की वैल्यू क्या है बेटा?
हाँ
ए इंटू जी, मतलब लास्ट वाला कांस्टेंट टर्म और यहाँ वेरिएबल के स्क्वायर का कोफिशिएंट, तो क्या बन जाएगा? सी अपॉन ए। बोलो यस की नो?
यस
तो भाई ये पूरा का पूरा यहाँ पे जो अपना ए कैपिटल दिख रहा था वो क्या है? ए जी है, और यहाँ पे क्या है? बी एफ। तो I can write here B F upon A G, this is equals to B F upon A G, B F by
A G
A G. Clear?
Clear
So बेटा मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, देखो L one L two, L one L two upon M one M two equals to, question की रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपके पास जो क्वेश्चन है वो देखो, ये क्वेश्चन है F upon A G upon B के टर्म्स मांग रहा है, मांग रहा कि नहीं मांग रहा है?
हाँ
तो मैं ऊपर से यदि इसे एफ बाई ए के फॉर्म में सेपरेट कर लूँ तो नीचे वाला जी बाई बी लिखने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अल्टी पल्टी मार के सब सेट हो जाएँगे।
हाँ
भाई बी ऊपर आएगा और एफ नीचे आ जाएगा, सॉरी बी ऊपर आएगा और ए नीचे आ जाएगा, क्लियर ना?
हाँ
तो कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं लिखूंगा क्या, L one L two divided by F by A, मतलब एल वन एल टू के नीचे क्या आ गया, F by A equal to M one M two ऊपर जाएगा और नीचे क्या आ जाएगा, जी बाई बी।
F by A B
देखिए ये आपकी पहली स्ट्रक्चर बनी है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ये आपके पास में पहली स्ट्रक्चर बन चुकी है, ठीक है। इसे आप इक्वेशन नंबर ए दे दीजिए, फर्स्ट टाइम ए दे दीजिए, क्लियर।
हाँ
अब आप देख लीजिए सिमिलरली, अभी आपने किसका डिवाइड किया था भाई साहब, अभी आपने डिवाइड किया था, अभी आपने डिवाइड किया था किसका, एम स्क्वायर का। किसका डिवाइड किया था, एम स्क्वायर का। पूरे टाइम आपने, पूरे में आपने एम स्क्वायर का डिवाइड किया था, किया था कि नहीं किया था? अब आप जो है एम स्क्वायर का डिवाइड करें हैं तो आपके पास एक एक्सपेंशन आ चुकी है। अब एक बार आप किसका डिवाइड करोगे? एन स्क्वायर का। तो एल बाई एन में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी।
हाँ।
किसमें बन जाएगी? एल बाई एन में। और लास्ट में आप किसका डिवाइड करोगे? एम एम का हो गया, एल का हो गया, एक एल एल का भी करोगे। तो जब आप एल का डिवाइड करोगे तो आपकी एक और क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी। तो सिमिलरली यदि हम डिवाइड करते हैं, अब एक बार ही डिवाइड कर देते हैं। अभी हमने एम से डिवाइड किया है, ओके, अभी हमने किससे डिवाइड किया है? एम से, और यहाँ पे एल एल एम है। अब एक बार यदि मैं एम से डिवाइड कर चुका हूँ, एक बार मैं जब यदि एल से डिवाइड करूँगा, किससे डिवाइड करूँगा?
एल
एल से, तो एल स्क्वायर से डिवाइड करूँगा यदि मैं, तो तो फिर कुछ होगा क्या चांसेस? देखिए, तो अभी आपने किसको एलिमिनेट किया था? एन को। ये एक्चुअली करना ऐसे हमें। अभी आपने यहाँ पे शुरू में किसकी वैल्यू निकाली थी? देखिए एन की। ये देखिए आपने किसकी वैल्यू निकाली थी?
एन
एन की। अगर आप यहाँ से एम की वैल्यू निकालेंगे तो बिल्कुल इसी तरीके से एम की वैल्यू आएगी, है ना। ये मैं फ्यूचर की बात लिख रहा हूँ एक तरीके से, इसलिए इसको मैंने पिंक पेन से कर दिया है। तो एम इक्वल टू कितना आ जाएगा? देखो ध्यान से, एम कॉमन लेंगे, इससे आएगा, इससे आएगा, आएगा ना बेटा।
हाँ।
तो ए, हमको जो है अगर हमने m की वैल्यू निकालनी है तो यहाँ से हम m को रोक लेंगे, m को रोक लेंगे बी एम को, तो m equal to हो जाएगा माइनस ऑफ ए एल और minus sorry plus C N और होल डिवाइडेड बाई क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा, आ जाएगा। और इसको रख करके बेटा पूरा ऐसे का ऐसे सॉल्व करना है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनानी है बहुत बड़ी। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनने के बाद में जब आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना लेंगे तो उस समय आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन किसमें बनेगी? क्योंकि पिक्चर में उस समय आपके पास में, क्योंकि आपने किससे डिवाइड किया है, आपने किसकी वैल्यू निकाली है, m की वैल्यू निकाली है, तो उस समय पिक्चर में आपके पास L रहेगा और n रहेगा, m नहीं रहेगा। समझ में आ गया?
हाँ।
उस समय आपके पास पूरी पिक्चर में L रहेगा और क्या रहेगा, n रहेगा, क्योंकि आप m की वैल्यू रिप्लेस कर चुके होंगे इसमें, ये m की वैल्यू आप यहाँ से हटा चुके होंगे। जैसे आपने पिछले बार आपने n की वैल्यू हटाई, ऐसे ही आप यहाँ पे m की वैल्यू हटा चुके होंगे, तो पूरे पिक्चर में आपके पास कौन-कौन रहेगा, n रहेगा और l रहेगा। तो आपके पास अब जो इक्वेशन बनेगी वो कैसी बनेगी, देखिए तब आपके पास जो सेकेंड इक्वेशन बनेगी वो बनेगी L one L two divided by F by A, F by A, ये तो सेम रहेगा, इक्वल टू, देखो अभी m आ रहा था क्योंकि आपने n को हटाया था, जब आप m को हटा दोगे तो यहाँ पे आएगा N one N two, N one N two, और यहाँ पे डिवीजन करने में बेटा आपके पास आ जाएगा एच बाई सी।
N two
ठीक है, कितना आ जाएगा? एच बाई सी।
एच
अब देखिए ये आपको पूरा का पूरा करके लेके आना है या आपको एक तरीके से आपके क्वेश्चन को देख करके आपको आइडिया लगाना है। अगर आप सिमिलरली लिख रहे हैं तो आपको आइडिया लगा लेना है, ठीक है ना।
हाँ।
एफ बाई ए तो कॉमन रहेगा, दूसरे में जी बाई बी है और तीसरे में क्या है एच बाई सी। एक तरीके से आपको आइडिया लगा लेना है। चलिए, तो हमारे पास दो रिलेशन बन चुके हैं। सिमिलरली अब मैं इतना पूरा बड़ा तो नहीं कर रहा हूँ, आप आई होप समझ चुके होंगे। समझ गए हैं?
हाँ।
ये बेटा इसको इक्वेशन नंबर बी ले लो। अब आप ध्यान से ए और बी को वॉच करो, देखो इसके लेफ्ट लेफ्ट पार्ट इक्वल है तो राइट राइट पार्ट भी क्या होंगे, इक्वल होंगे, मतलब तीनों एक तरीके से इक्वल हैं।
इक्वल।
So by observing A and B मैं ऑब्जर्व करके लिख सकता हूँ L one L two divided by F by A equals to M one M two divided by कितना है बेटा, M one M two G by B है, है कि नहीं है, equal to N one N two divided by H by C, C C C है, एच बाई सी है।
हाँ।
ये तीनों को मैंने डिवाइड कर दिया तो ऐसा लिख दिया। मैं वैल्यू निकालने के लिए मैं ले लेता हूँ बेटा lambda, this is equals to lambda. Clear? क्या ले लेता हूँ बेटा मैं, लैम्डा ले लेता हूँ।
लैम्डा।
अब now the value of L one L two, L one L two की वैल्यू जो है L one L two equals to कितना आ जाएगा, एफ अपॉन ए लैम्डा आएगा कि नहीं आएगा।
हाँ।
एम वन एम टू कितना आएगा मेरे पास बेटा, जी बाई बी लैम्डा आ जाएगा। And N one N two कितना आ जाएगा बेटा मेरे से, एच बाई सी लैम्डा। ये मेरे पास तीनों वैल्यूज आ चुकी हैं। नाउ आप जानते हैं कि अगर दो लाइन परपेंडिकुलर होती हैं, so L one M one N one पहले के डायरेक्शन कोसाइंस हैं और दूसरे के डायरेक्शन कोसाइंस हैं एल टू एम टू और एन टू। तो दोनों के लिए क्या रूल होता है परपेंडिकुलरिटी का, L one L two plus M one M two plus N one N two क्या प्रोड्यूस करता है बेटा, जीरो। सो बस यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए, एल वन एल टू की वैल्यू क्या है, lambda F by A plus lambda G by B plus lambda H by C equals to कितना हो जाएगा, जीरो। लैम्डा बेटा कॉमन ले लें हम, तो क्या बन जाएगा, F by A equal to H G by B equal to H by C equals to कितना, जीरो। और यही लैम्डा को जीरो से डिवाइड कर दीजिए तो जीरो के नीचे जाके जीरो हो जाएगा। सो आंसर आ गया F upon A plus G upon B plus H upon C equal to zero. देखिए क्या हमें यही प्रूफ करना था, बिल्कुल सही, F by A plus G by B plus H by C equal to zero. तो एक बहुत ही लेंदी क्वेश्चन कह सकते हैं आप इसको, इस क्वेश्चन को। और जब आप इसकी तीन चार बार प्रैक्टिस कर लेंगे तभी आप एग्जाम में इसको जाके कंफर्टेबली सॉल्व कर सकते हैं। डन।
हाँ।
तो कंसेप्ट तो लगा है L one L two M one M two plus N one N two equal to zero का कहीं ना कहीं, मगर इस तरीके से घुमा करके लगा है कि आपको वैल्यू ज्ञात करने में, इसकी वैल्यू निकालने में बहुत दिक्कत होने वाली है। मतलब क्वाड्रेटिक आपको एम स्क्वायर से डिवाइड करके निकालना पड़ा है। अभी तक हमने ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं किया था जिसमें एम स्क्वायर आपको डिवाइड करना पड़ा हो, बट इसमें आपको क्वाड्रेटिक बना करके क्वाड्रेटिक की प्रॉपर्टी, प्रोडक्ट ऑफ रूट वाली प्रॉपर्टी आपको यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है ना। Product of zero is equals to C upon A. Okay, any problem बच्चों? चलिए डन।